राजा भांतरी गोपी चंद भागत पूर्मल वल्लाग डेव रिशी वर्तमान विभारू सताक्षू बड़ा बड़ा जो सजनो वी रहा जकाने गुरु गोर्फनाजी मिलिया बारो कल्याण हो आज मैं इत्यास कर सकूँ कि जिन्ती भी पंग्यत यां विराजवान है सजनो ब अच्चारो अच्चारो परस बीट के तपिश्या में लवनीन पर सजनो दर्सन को निविया सत्संग जो सिद्देश गुरु गुर्फनाजी महाराज की और भी सत्संग शूँ आपनों कल्याण हो बड़े गुरु गुरु गुर्फनाजी महाराज की जेहुद तो एक भगत के मुन लागो अरे लाग यारे भावे महारे अरे गुरु गो रिखी ना थेरा अरे महारे अदूरे ना थेरा इसकी में तो ससंग मैं जानू ली लाग यारे भावे महारे वो सत्संग गंगारा सत्संग गंगारा मैं तो तुम जिरे जानू या जानू जानू चाहां अरे हदन योग, सुनिएगा अरे करे भारो सत गरू अरे करे किरपा अपे ना योगे अरे में तो जाओं महरे अरे नाथ गोर ठरे तो जाओं महरे ये नाथ गोर ठीरे हादु दे मेरे जावो ने अरे लाग्यों भावे भरे अरे गणू गोरे खर्ण हात अरो अरे मक्षी बर ना करो अरे में तो ससने माई लावो ने अरे जिन जिन ने अरे याद किया अरे अरे बे भगतिरा मारगे पाया दे अरे जिन जिन ने अरे याद किया अरे अरे बगतिरा मारगे पाया दे अरे हत योगे का ए रोली चलाए अरे हत योगे का गुरू कम ने शिका के अरे महरों मारगे पाय ले निकाया दे अरे लाग्या अरे भगे महरा अरे संद संगे जवने रो अरे संद संगे जवने रो अरे में तो मंदरी ये जवने रो तो पाशकी के में लागी क्यों चावे तू संद संग ने और बटे काई है सजनो सत्संग का मतलब क्या है यानि सच्य का संग करना भी को ना ससंग है और जाग्र का मतलब क्या है जाग्र के कुछ ग्रेड करना भी को ना जाग्र है तो मा सखी आ आत्मा की प्रम आत्मा शुबात कर लागी और के में लागी कि हैवे मेरे देव तो आदी अनादी है तो केमल लागी एक समय की बात सुनोए सकी अरे एक नगरी में गुरुजी आया था एक समय की बात सुनोए सकी मच्छिन दरनाथ गुरुद आया अरे एक माई अरे रोमने लागी एक माई ए रोमने लागी पुत्र में ही जगी माई ये है एक माई ये ओचल रोमने लागी पुत्र में ही जगी माई ये है कि अच्छी कि अरे आख्या में आशू अरे पड़े अभला के अरे तया करे मने माई जी अरे आख्या में आशू अरे पड़े अभला के अरे आख्या में आशू आए दे अरे महारे करूजी अरे पूतर को नी हाथ कि अचे को ने आख्या में आख्या में आख्या में आख्या में योगी माचंदरनाजी महाराजेगी जे हो